CBSE worldz में आपका स्वागत है। तो हम पढ़ रहे थे class 6 साइंस का चैप्टर 6, जिसका नाम है the living organisms characteristics and habitats. पुरानी वाली ncert बुक में ये चैप्टर 9 है। इस चैप्टर की 5 वीडियो अपलोड हो चुकी है, अगर आपने नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप देख सकते हो। तो हमारा CHARACTERISTICS OF ORGANISMS ये वाला टॉपिक चल रहा था। इसमें हमने Living Organisms की कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स देखी थी, जैसे फूड हो गया, ग्रोथ हो गया, रेस्पिरेशन हो गया, रिस्पॉन्ड टू stimuli हो गया, ठीक है, यहाँ तक हमारा हो गया था। आज एक और कैरेक्टरिस्टिक्स हम डिस्कस करेंगे लिविंग ऑर्गेनिज्म की, जो कि है Living Organisms and excretion. सारे ही ऑर्गेनिज्म को फूड की ज़रूरत होती है। अब जितना भी हम खाना खाते हैं वो पूरी तरह से यूज़ तो होता नहीं कि जो खाए वो सारा का सारा यूज़ हो गया। जो फूड होता है उसका एक हिस्सा ही हमारी बॉडी यूटिलाइज करती है, यानी उसमें जो काम की चीज़ होती है वो बॉडी ले लेती है। अब सवाल ये है कि जो बच जाता है उसका क्या होता है? तो इसको बॉडी से रिमूव किया जाना चाहिए एज वेस्ट, यानी काम की चीज़ बॉडी ने ले ली, अब उसके अंदर जो बॉडी के काम की चीज़ नहीं है वो एक तरह से वेस्ट ही है, तो उसको बॉडी से निकलना चाहिए। भाई बॉडी में फालतू तो पड़ी नहीं रहेगी, ऐसे तो खाते रहोगे तो जमा होता रहेगा। तो जो काम का यूज़ हो गया, जो बेकार है उसको बॉडी से निकलना है। तो हमारी जो बॉडी है वो वेस्ट प्रोड्यूस करती है in other life processes also. तो आपको मैंने बताया भी था कि लाइफ प्रोसेसेस क्या होते हैं, उसमें एक excretion भी आपको बताया था। तो उसी का टॉपिक यहाँ चल रहा है कि जो बॉडी में वेस्ट मटीरियल है उसको बॉडी से निकालने वाला जो प्रोसेस होता है वही excretion होता है। तो वही यहाँ पर लिखा हुआ है the process of getting rid of waste by organisms is known as excretion. वो प्रोसेस जिससे कोई ऑर्गेनिज्म छुटकारा पाता है, बाहर निकाल देता है जो वेस्ट है, इसी को excretion कहते हैं। क्या प्लांट भी एक्सक्रीट करते हैं? हाँ, वो करते हैं, लेकिन उस तरह से नहीं जैसे कि एनिमल्स में देखने को मिलता है। जो मैकेनिज्म है प्लांट्स के अंदर वो थोड़ा सा डिफरेंट है। क्या डिफरेंट है? जैसे कुछ प्लांट होते हैं find it possible to store the waste product within their body parts. जैसे हम अपने एग्जाम्पल लें तो हमारी बॉडी के अंदर जो वेस्ट मटेरियल है वो बॉडी से निकल जाता है, वो कहीं इकट्ठा नहीं होता। लेकिन कुछ प्लांट ऐसे होते हैं जो क्या करते हैं, जो वेस्ट प्रोडक्ट है उसको अपने बॉडी के किसी पार्ट में स्टोर कर लेते हैं, इस तरह से that they do not harm the plant as a whole. यानी ऐसी जगह प्लांट के अंदर ही रख लेते हैं, स्टोर कर लेते हैं, जिससे प्लांट को नुकसान ना हो और वो अपना कहीं किनारे पड़े रहें। कुछ प्लांट्स क्या करते हैं, रिमूव करते हैं वेस्ट प्रोडक्ट को एज सिक्रीशंस। सिक्रीशन क्या होता है? प्लांट या एनिमल उनकी बॉडी से कोई चीज़ निकलती है जनरली लिक्विड फॉर्म में, तो उसको हम सिक्रीशन कहते हैं। तो कुछ प्लांट के अंदर क्या होता है, कुछ चीज़ें उनसे बाहर निकल रही होती हैं जनरली लिक्विड फॉर्म में, तो वो उनका वेस्ट प्रोडक्ट होता है। जैसे कुछ प्लांट होते हैं जब उनकी स्टेम को या ब्रांच को कट किया जाए तो इस तरह से देखो मिल्क जैसा निकलता है, इसको हम मिल्की सैप कहते हैं। अक्सर प्लांट के अंदर ये पॉइजनस होता है, जहरीला होता है। तो ये देखो लिक्विड जैसा निकल रहा है ना, तो ये प्लांट का वेस्ट प्रोडक्ट है। इसी तरीके से ये चीज़ तो बहुत कॉमन है, आपने देखा होगा कि ये येलो टाइप का सब्सटेंस निकलता हुआ जिसे हम गम्स कहते हैं, तो ये भी जो निकल रहा है ये क्या है, ये प्लांट का वेस्ट प्रोडक्ट है, यानी प्लांट के लिए काम का नहीं, इसीलिए वो निकाल रहा है। वैसे गम्स वगैरह का यूज़ किया जाता है, लेकिन प्लांट के लिए तो वेस्ट प्रोडक्ट है, उसके काम का तो है नहीं, इसलिए वो अपनी बॉडी से निकाल देता है।
या इस तरह से झाग जैसा कुछ प्लांट में निकलता है, ये भी पॉइजनस होता है, जहरीला होता है, तो ये भी प्लांट का क्या है, वेस्ट प्रोडक्ट है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि प्लांट किस तरह से एक्सक्रीट करते हैं, तो आप कहोगे कुछ प्लांट ऐसे होते हैं जो वेस्ट प्रोडक्ट को स्टोर कर लेते हैं अपने बॉडी के किसी पार्ट में इस तरह से कि उनको वो नुकसान ना पहुंचाए, और कुछ प्लांट होते हैं जो वेस्ट प्रोडक्ट को रिमूव कर देते हैं एज सिक्रीशंस। तो excretion एक और कैरेक्टरिस्टिक्स है जो कि कॉमन है सारे ही लिविंग ऑर्गेनिज्म में। हमने देख लिया कि ह्यूमन भी करते हैं, एनिमल भी, प्लांट भी, सब करते हैं, जितने भी लिविंग थिंग है। Do all organisms reproduce their own kind? क्या जितने भी ऑर्गेनिज्म है वो रिप्रोड्यूस करते हैं, यानी अपने ही जैसे और ऑर्गेनिजम्स बना पाते हैं? इसको हम देखते हैं। क्या कभी आपने नेस्ट देखा है कुछ बर्ड्स का, यानी घोंसला देखा है, जैसे पिजन हो गया, हमारे घर में खुद ही लगा हुआ है पिजन का, तो हमने तो देखा ही है। बहुत सी जो बर्ड होती हैं वो क्या करती हैं, lay their eggs in nest, घोंसले में अंडा देती हैं। इनमें से कुछ जो एग्स होते हैं वो हैच करते हैं, यानी वो ओपन होते हैं, और जो छोटी बर्ड्स होती है उनमें से बाहर आती है। नीचे आप फिगर देख सकते हो, ये वाले में क्या है कि bird lays egg which after hatching produce young ones. तो ये बर्ड है, इसने अंडे दिए थे, फिर ये अंडे इसमें से छोटे-छोटे चिड़िया के बच्चे निकले। यानी जिस बर्ड को भी आपने ऑब्जर्व किया होगा तो आप देखोगे उसके जो बच्चे हैं वो उसी जैसे हैं। भाई कबूतर का बच्चा कबूतर ही होगा, कौवा तो होगा नहीं। इसका मतलब जो बर्ड है वो अपने जैसी ही दूसरी बर्ड को बना पा रही है, प्रोड्यूस कर पा रही है। तो जो एनिमल्स होते हैं वो रिप्रोड्यूस करते हैं their own kind, यानी अपने ही जैसे दूसरे एनिमल्स को रिप्रोड्यूस करते हैं, फिर से पैदा करते हैं। जैसे कोई डॉग है तो उससे और डॉग्स पैदा होंगे, लॉयन है तो उसके जो बच्चे होंगे वो भी लॉयन होंगे। अब जो मोड ऑफ रिप्रोडक्शन है वो अलग हो सकता है अलग-अलग एनिमल में, यानी किस तरीके से रिप्रोडक्शन होगा, उनके बच्चे किस तरह से होंगे, ये अलग-अलग एनिमल में अलग-अलग हो सकता है। जैसे कुछ एनिमल होते हैं उनके जो बच्चे हैं वो कैसे होते हैं, थ्रू एग्स, यानी वो अंडे देते हैं और अंडे में से फिर बच्चे निकलते हैं। जैसे ज़्यादातर जो बर्ड्स होती हैं उसमें आपको देखने को मिलेगा। वहीं कुछ एनिमल होते हैं वो डायरेक्ट बच्चों को जन्म देते हैं, यानी वो अंडे से बच्चे नहीं निकलते, डायरेक्ट उनसे बच्चे निकलते हैं। तो नीचे जो फिगर है इसमें आप देख सकते हो, जैसे डॉग हो गया, कैट हो गया, काऊ हो गई, तो ये अंडे नहीं देती बल्कि डायरेक्ट बच्चे देती हैं। प्लांट भी रिप्रोड्यूस करते हैं, यानी एक प्लांट से और भी प्लांट्स बन सकते हैं। अब जैसे हमने एनिमल्स में देखा था उसी तरीके से प्लांट में भी डिफर कर सकता है ये जो है मोड ऑफ रिप्रोडक्शन, यानी किस तरह से एक प्लांट से दूसरे प्लांट बनेंगे, ये अलग-अलग प्लांट में अलग-अलग तरीके से होता है। बहुत से प्लांट होते हैं जो कि रिप्रोड्यूस होते हैं थ्रू सीड्स, यानी कोई प्लांट है उसमें से आपको बीज मिल जाएगी, वो बीज कहीं लगा दोगे तो फिर वही वाला प्लांट उस जगह भी ग्रो हो जाएगा। Plant produce seeds which can germinate and grow into new plants, ये मैंने आपको बता ही दिया। ऊपर आप फिगर देख सकते हो, a seed from a plant germinates into a new plant. तो ये सीड थी, अब इसके अंदर जर्मिनेशन स्टार्ट हो गया, ठीक है, सीड फट के इसके अंदर से जो रूट्स वाला सिस्टम है निकलने लगा, ये और बड़ा हो गया। फिर ये देखो ऊपर स्टेम वाला हिस्सा, फिर इसमें लीव्स वगैरह आ गई, रूट्स और बड़ी हो गई। कुछ प्लांट होते हैं जो कि रिप्रोड्यूस होते हैं through parts other than seeds, यानी ऐसे भी प्लांट होते हैं जो बीज से नहीं ग्रो होते बल्कि उसी प्लांट का कोई हिस्सा आप ले लोगे और उसको ज़मीन में लगा दो, वहीं से वो ग्रो हो जाएंगे। जैसे एग्जाम्पल आपका पोटैटो हो गया, तो पोटैटो के अंदर जो बड होती है वो ग्रो होती है नए प्लांट में, आलू में आपने देखा होगा कुछ हल्का हल्का डॉट टाइप का बना होता है, थोड़ा सा वो गड्ढा होता है, उसी में से बर्ड निकलती है। जैसे ये आलू देखो, इसके अंदर से बर्ड ग्रो हुई है, तो कोई हिस्सा आप कट करके ज़मीन में डाल दोगे, जैसे मान लो ऐसे यहाँ से कट कर दिया आपने, इसको ज़मीन में डाल दोगे तो यहाँ से आलू का पेड़ निकल आएगा। तो जो पोटैटो है उसको सीड से नहीं बल्कि उसके बर्ड से ग्रो किया जाता है। जैसे एक पूरी आलू उठा के डाल दी ज़मीन में और ये फिर ग्रो हो गया। एक और तरीका जिससे प्लांट रिप्रोड्यूस होते हैं वो आपका है कटिंग्स। क्या आप इस तरीके से प्लांट ग्रो करना चाहोगे अपने से? तो कटिंग से कैसे प्लांट रिप्रोड्यूस होता है ये आपको एक्टिविटी में दिया हुआ है। थोड़ा सा चलो इसको समझ लेते हैं। Activity 5, आपको कटिंग लेनी है फ्रॉम रोज और मेहंदी प्लांट। कटिंग कैसे लोगे इसको मैं थोड़ा सा आपको समझाता हूँ। जैसे मान लो रोज की जो स्टेम है ये ऐसे हमने ले ली, बड़ी और हरी भरी होनी चाहिए। इसको क्या करते हैं, कई हिस्सों में कट कर लेते हैं। जैसे यहाँ से कट कर लिया और एक इधर से कट कर लिया, इधर से कट कर लिया, तो ये पूरी जो एक स्टेम थी रोज की उसको चार टुकड़े में हमने काट लिया। फिर इसमें क्या करते हैं, जैसे मान लो एक हिस्सा मैं थोड़ा सा इसको बड़ा बनाता हूँ, इसमें एक 45 डिग्री का एक तिरछा ऐसे कट लगाते हैं, ठीक है। ये हिस्सा जो मैंने ब्लैक किया है इसको काट के निकाल देते हैं, ये इस तरह से होता है। और फिर उसके अंदर हनी या और भी कुछ चीज़ होती है उसको लगा के गमले में लगा देते हैं, तो फिर नया रोज़ का प्लांट ग्रो हो जाता है। तो ये कटिंग का तरीका है जहां हमने स्टेम को कट किया और जितनी कटिंग है सबको लगा के उतने ही और भी प्लांट हमने बना दिए, रिप्रोड्यूस कर दिए। तो ये कटिंग वाला सिस्टम आपको रोज़ और मेहंदी के प्लांट में देखने को मिल जाएगा। तो यही आपको बताया गया है कि इसको सॉइल में फिक्स कर दो, कटिंग ले लो, उसको सॉइल में फिक्स कर दो, उसको पानी दो रेगुलरली। कुछ दिन के बाद आपको क्या ऑब्जर्व होगा, आप देखोगे वो जो आपने कटिंग ली थी वो ग्रो होना शुरू हो गई। अगर आपने सारी चीज़ें सही से की होंगी, यहाँ बहुत डिटेल में तो दिया नहीं है, तो हो सकता है आपका ना भी ग्रो हो। जैसे मैंने आपको बताया ना, कटिंग करनी पड़ती है, हनी लगाना पड़ता है, तो यहाँ पर ऐसा करने को तो कहा नहीं है आपको, तो हो सकता है आपका ना ग्रो हो। तो यहाँ लिखा भी हुआ है it may not be easy to grow plant from cutting. ये आसान नहीं है कटिंग से प्लांट को ग्रो करना। तो आपको डिसअपॉइंट नहीं होना है, निराश नहीं होना है। अगर आपकी कटिंग ग्रो नहीं हुई तो आप गार्डनर से बात कर लो, अगर ये पॉसिबल हो सके, on the care to be given to the cutting to make them grow into plants. तो गार्डनर की आप मदद ले सकते हो, तब आपका ग्रो हो जाएगा। तो हमने ये देख लिया living things produce more of their own kind through reproduction. तो जो लिविंग थिंग है वो प्रोड्यूस करती है अपने ही जैसे, अपने ही काइंड के, और भी थ्रू रिप्रोडक्शन। तो ये अपने ही जैसे और ऑर्गेनिज्म को प्रोड्यूस करने वाला जो प्रोसेस होता है उसी को हम रिप्रोडक्शन कहते हैं। एक बर्ड से उसी जैसी दूसरी बर्ड्स पैदा हो गई, या और कोई भी एनिमल ले लो, जैसे डॉग हो गया उससे और डॉग्स पैदा हो गए, या एक प्लांट से उसी जैसा दूसरा प्लांट पैदा हो गया, तो ये सारा क्या कहलाता है, रिप्रोडक्शन। तो लिविंग थिंग में हमको रिप्रोडक्शन देखने को मिलता है। अब ये अलग-अलग तरीके से हो सकता है अलग-अलग ऑर्गेनिजम्स में। Do all organisms move, क्या सारे ही ऑर्गेनिज्म मूव करते हैं? चैप्टर 6 के अंदर हमने डिस्कस किया था बहुत सारे वेज जिसमें एनिमल मूव करते हैं। तो वो मूव करते हैं एक जगह से दूसरी जगह और शो करते हैं मूवमेंट अपनी बॉडी के अंदर भी, यानी या तो एक जगह से दूसरी जगह जाएंगे या वहीं रहकर अपने बॉडी के पार्ट्स में कोई मूवमेंट कर लेंगे, हाथ हिला दिया, पैर हिला दिया, तो ये भी मूवमेंट कहलाता है। प्लांट के बारे में क्या, क्या वो भी मूव करते हैं? जो प्लांट्स होते हैं वो क्या होते हैं, generally anchored in soil. Anchor मतलब एक तरह से फिक्स होते हैं, वो सॉइल में फिक्स होते हैं, वो एक जगह से दूसरी जगह मूव नहीं करते। लेकिन बहुत सारे सब्सटेंस हैं, जैसा कि आपका वाटर हो गया, मिनरल हो गया, फूड हो गया, जिसको वो सिंथेसिस करते हैं, बनाते हैं, वो मूव करते हैं प्लांट के एक पार्ट से दूसरे पार्ट में। ये सारी चीज़ें आपने पढ़ी है कि सॉइल के अंदर मिनरल्स होते हैं, वाटर होता है, पानी हम किसमें डालते हैं, मिट्टी में डालते हैं, तो वो पानी कहाँ जाता है, रूट्स में जाता है, और फिर रूट से होते हुए ऊपर की तरफ चढ़ते हुए स्टेम में, फिर ब्रांचेज में, फिर लीव्स में, ठीक है, वाटर और मिनरल जा रहा है कि नहीं। फिर लीव्स में जो फूड बनता है वो फूड बन के प्लांट के हर हिस्से में जा रहा है, ऊपर की तरफ भी जा रहा है, रूट्स के अंदर भी जा रहा है। तो ये मूवमेंट तो हो ही रहा है प्लांट के अंदर अंदर। प्लांट भले ही पूरा एक जगह से दूसरी जगह ना जाए, लेकिन प्लांट के अंदर तो मूवमेंट हो रहा है वाटर, मिनरल और फूड का। क्या आपने नोटिस किया कोई और तरीके का मूवमेंट प्लांट में? तो हमने रिस्पॉन्ड टू stimuli में देखा था कि जो आपका छुई मुई वाला प्लांट होता है ना, टच मी नॉट, उसको टच करो तो उसकी लीव्स फोल्ड हो जाती है, तो वो भी मूवमेंट देखने को हमको मिला। ओपनिंग और क्लोजिंग ऑफ फ्लावर्स, तो हमने सनफ्लावर वाला देखा था कि उसके जो पेटल्स हैं वो दिन के टाइम तो ओपन हो जाते हैं और रात के टाइम वो क्लोज हो जाते हैं। इसी तरह और भी बहुत सारे जो फ्लावर्स हैं, कोई दिन के टाइम खिल जाता है, कोई रात के टाइम खिलता है। क्या आप याद कर पा रहे हो कि किस तरीके से जो प्लांट है वो शो करते हैं movement in response to certain stimuli? ये हमने देख ही लिया। अब हमारे पास कुछ नॉन लिविंग थिंग भी है जो कि मूव करती हैं, ऑफकोर्स, जैसे बस हो गया, कार हो गया, पीस ऑफ पेपर हो गया, हवा चल रही है पेपर उड़ता है, क्लाउड हो गया, इसी तरह से और भी बहुत सारी चीज़ें जो कि मूव करती हैं। Is there something different in these movement from the movements of living being? क्या इनका जो मूवमेंट है वो किसी तरीके से डिफरेंट है उस मूवमेंट से जो कि लिविंग बीइंग के अंदर हमको देखने को मिलता है? तो जो लिविंग बीइंग है वो अपने से मूव करती है और नॉन लिविंग थिंग अपने से मूव नहीं करेगी, उसको मूवमेंट कराने वाला कोई चाहिए। जैसे मान लो कार है, अपनी मर्जी से जब चाहे वो थोड़ी ना इधर से उधर चली जाएगी, बल्कि कोई चलाएगा, कोई स्टार्ट करेगा तब वो चलेगी। अगर आप लिखना चाहो तो इस तरह से लिख सकते हो, living beings move on its own while non living beings require someone और something to cause a movement. कोई इंसान या कोई चीज़, जैसे पेपर पड़ा हुआ है, हवा चलेगी तो वो उड़ेगा, तो हवा की वजह से वो पेपर उड़ा है, तो कोई चीज़ भी हो सकती है, हवा हो सकता है, पानी की वजह से बह के जा रहा है, यानी कोई ना कोई एक्सटर्नल फोर्स एक तरह से काम करेगी। तो हमने देख लिया बहुत सी वैरायटी है लिविंग ऑर्गेनिज्म में, लेकिन सारे ही जो है वो शो करते हैं कुछ कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स, जैसे कि हमने डिस्कस किया। इसी तरह एक और कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स है लिविंग बीइंग की, वो क्या है, डाई, कि वो मरते हैं। भाई जो जिंदा होगा वही तो मरेगा ना, जो जिंदा ही नहीं है वो कैसे मरेगा। अब क्योंकि जो ऑर्गेनिजम्स है वो डाई करते हैं, मरते हैं, इसीलिए जो पार्टिकुलर टाइप है ऑर्गेनिज्म का, कोई एक टाइप ले लिया, जैसे डॉग ले लिया हमने, वो सर्वाइव करेगा over thousands of years only if they reproduce their own kind. तो सर्वाइव कर पाएँगे, जिंदा तभी रह पाएँगे, यानी उनका जो वजूद है वो तभी बाकी रह पाएगा जब वो रिप्रोड्यूस करें। जैसे मान लो डॉग्स हैं, अगर वो रिप्रोड्यूस करना बंद कर दें तो जितने डॉग अभी दुनिया में हैं बस वही रहेंगे। जब वो बूढ़े होकर मरेंगे तो दुनिया में कोई डॉग ही नहीं रह जाएगा, क्योंकि उन्होंने रिप्रोड्यूस नहीं किया। तो कोई ऑर्गेनिज्म या उसकी जो प्रजाति है वो तभी रहती है क्योंकि वो रिप्रोड्यूस कर रहे हैं। वो तो भले ही दुनिया से जा रहा है लेकिन उसके बच्चे जिंदा रहेंगे, फिर उसके बच्चे दुनिया से जाएँगे तो वो उनके जो बच्चे हैं वो जिंदा रहेंगे। One single organism may die without ever reproducing, but the type of organism can exist only if there is reproduction.
तो कोई सिंगल ऑर्गेनिज्म की अगर हम बात करें तो वो हो सकता है कि मर जाए बिना रिप्रोड्यूस करे, यानी किसी खास एक, जैसे कोई डॉग आपके मोहल्ले में रहता है, उसका कुछ नाम आपने दे दिया कि हाँ इसका नाम टॉमी है, तो हो सकता है कि वो बिना रिप्रोड्यूस करे ही मर जाए। बहुत से डॉग होते हैं बचपन में ही मर जाते हैं। तो किसी एक सिंगल ऑर्गेनिज्म की बात करें तो ऐसा हो सकता है कि बिना रिप्रोड्यूस करे ही वो मर जाए, यानी उसके बच्चे ना हो उससे पहले ही वो मर जाए। लेकिन जो टाइप है ऑर्गेनिज्म का, यानी जनरल अगर हम बात करें डॉग की, तो वो एग्जिस्ट करेंगे सिर्फ रिप्रोडक्शन की वजह से। अगर सारे ही डॉग मर जाए बिना रिप्रोड्यूस करे तो दुनिया में कोई डॉग ही नहीं रहेगा, ये कहने का मतलब है। तो हमने देख लिया कि सारे ही जो लिविंग थिंग्स हैं उनके अंदर कुछ कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स होती है, जैसे उनको फूड की ज़रूरत है, रेस्पायर करते हैं, रिस्पॉन्ड करते हैं stimuli को, रिप्रोड्यूस करते हैं, मूवमेंट शो करते हैं, ग्रो करते हैं और डाई होते हैं। क्या हमें कुछ नॉन लिविंग थिंग्स ऐसे मिलेंगे जो कि शो करें सम ऑफ दीज कैरेक्टरिस्टिक्स? तो हाँ बिल्कुल, जैसे कार, बाइक, क्लॉक हो गया, वाटर जो कि रिवर में है वो मूव करता है, तो मूवमेंट तो हमने देखा था लिविंग थिंग कैरेक्टरिस्टिक्स है, लेकिन कुछ नॉन लिविंग थिंग भी है जो मूवमेंट करते हैं। इसी तरह जो आपका चांद है वो मूव करता है स्काई में, जो क्लाउड्स है वो ठीक हमारी आंखों के सामने ग्रो होते हैं, यानी दिखाई पड़ रहा है कि क्लाउड बादल बड़े होते जा रहे हैं, तो ग्रोथ तो लिविंग थिंग का कैरेक्टरिस्टिक्स है, लेकिन क्लाउड के अंदर भी हमको देखने को मिल रहा है जो कि नॉन लिविंग थिंग है। क्या इनको भी हम लिविंग कहेंगे? तो अपने आप से हमको ये सवाल पूछना पड़ेगा, do these object also show all the characteristics of living thing? तो अगर आपको ये डाउट आ रहा है कि यार कार बाइक तो मूव कर रही है, तो ये मूवमेंट तो लिविंग की कैरेक्टरिस्टिक्स है, क्लाउड ग्रो कर रहा है, ये लिविंग थिंग की कैरेक्टरिस्टिक्स है, तो ये बात याद रखना कि हमको ये देखना पड़ेगा कि क्या सारे ही कैरेक्टरिस्टिक्स उसके अंदर देखने को मिल रही है। ये ऐसे कार है तो सिर्फ मूवमेंट देख के काम नहीं चलेगा, क्या कार खाना खाती है, क्या रिस्पायर करती है, क्या रिप्रोड्यूस करती है, क्या वो ग्रो करती है, डाई होती है, ये सारा हमको देखना पड़ेगा। लिविंग थिंग होने के लिए कोई एक कैरेक्टरिस्टिक्स हो जाना काफ़ी नहीं है। जैसे मैथ में किसी ने सौ में सौ ला दिया, बिल्कुल पूरे में पूरा नंबर आ गया, तो क्या उसको टॉपर कह दोगे? और भी सब्जेक्ट देखो क्या पता और में फेल ही हो वो। तो अगर हम जनरल बात करें, something that is living may have all the characteristics that we have discussed. कोई चीज़ जो कि लिविंग है उसमें हो सकता है कि सारी ही कैरेक्टरिस्टिक्स हो जो कि हमने डिस्कस किया, तो ऐसा बिल्कुल हो सकता है। While non living things may not show all these characteristics at the same time. वही जो नॉन लिविंग थिंग है ऐसा हो सकता है कि वो सारे ही कैरेक्टरिस्टिक्स ना देखा है एक टाइम में, यानी किसी नॉन लिविंग थिंग के अंदर कोई एक आध कैरेक्टरिस्टिक्स दिख गई लिविंग वाली, किसी के अंदर दूसरी कोई दिख गई, सारी ही लिविंग वाली कैरेक्टरिस्टिक्स किसी नॉन लिविंग थिंग में नहीं देखने को मिलेगी। Is this always true? क्या ये चीज़ हमेशा सही है? तो हाँ बिल्कुल हमेशा सही होगी ये। Do we always find that living thing definitely show all the characteristics of the living that we have discussed? क्या जो भी लिविंग थिंग है वो बिल्कुल पक्की बात है कि सारे ही कैरेक्टरिस्टिक्स दिखाएगा जो कि लिविंग थिंग के अंदर जितना भी हमने डिस्कस किया? तो ऐसा जरूरी नहीं कि सारा ही दिखा ले, कुछ लिविंग थिंग होगी जिनके अंदर सारे ही कैरेक्टरिस्टिक्स हमको देखने को मिलेंगे, लेकिन सारे लिविंग थिंग के अंदर सारे ही कैरेक्टरिस्टिक्स दिख जाए ऐसा जरूरी नहीं है। Do we always find that non living thing may show some of these characteristics and never all of them? क्या हमें हमेशा ये पता चलेगा कि जो नॉन लिविंग थिंग है वो हो सकता है कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स इसमें दिखा दे and never all of them, लेकिन सारे ही कभी नहीं। कोई नॉन लिविंग थिंग ऐसा नहीं होगा जिसके अंदर लिविंग वाले सारे कैरेक्टरिस्टिक्स हों। भाई जब सारे कैरेक्टरिस्टिक्स है तो लिविंग ही होगा ना, वो नॉन लिविंग कैसे हो जाएगा?
अब इसको थोड़ा अच्छे समझने के लिए चलिए एग्जाम्पल ले लेते हैं। कोई सीड आप ले लो, जैसे मूंग ले लिया, क्या वो लिविंग है? भाई सीड क्या जिंदा होती है? तो उसको थोड़ा चेक करते हैं। वो तो शॉप में पड़ी रहती है महीनों तक और कोई भी ग्रोथ शो नहीं करती, या इसके अलावा और भी जो कैरेक्टरिस्टिक्स है लाइफ की वो हमको देखने को नहीं मिलती। भाई सीड आपने रखी, क्या सीड खाना खाती है? सांस लेते हुए आपने देखा? क्या stimuli को रिस्पॉन्ड करेगी? क्या रिप्रोड्यूस करेगी? कोई मूवमेंट दिखाएगी? ग्रोथ होगा, डाई हो करेगी, क्या ऐसी चीज़ें देखने को मिलेगी? तो इनमें से आप देखोगे ज़्यादातर चीज़ें हमको देखने को नहीं मिल रही हैं। लेकिन जब उसी सीड को हम प्लांट करते हैं, सॉइल में मिट्टी में लगाते हैं, पानी देते हैं, तो वो पूरे प्लांट में बदल जाती है। क्या सीड को खाने की ज़रूरत पड़ी? क्या उसने एक्सक्रीट किया, ग्रो किया, रिप्रोड्यूस किया जब वो दुकान में पड़ी थी महीनों तक? तो नहीं, ऐसा तो नहीं किया उसने। तो यहाँ से एक बात हमको और समझ में आई कि ऐसा भी केस हो सकता है, we can not easily say that the things has all the characteristics that we have discussed for it to be called living. तो ऐसा भी केस हो सकता है जहां हम आसानी से नहीं कह सकते कि सारे ही जो कैरेक्टरिस्टिक्स जो हमने डिस्कस की वो उसके अंदर है, यानी वो कैरेक्टरिस्टिक्स थी लेकिन छुपी थी, वैसे देख रहे तो हमको नहीं पता चल रही थी, लेकिन उसी सीड को जो हमने सॉइल में डाला तो उसको फूड की भी ज़रूरत पड़ी, उसको वाटर वगैरह की ज़रूरत पड़ी, वो जब ग्रो हुआ तो रेस्पिरेशन भी उसने किया, stimuli को रिस्पॉन्ड भी किया, उससे दूसरे प्लांट भी ग्रो हो सकते हैं, उसके अंदर मूवमेंट भी देखने को मिलेगी। यानी जैसे हमने नॉर्मल प्लांट के बारे में पढ़ा था, जब वो प्लांट बन जाएगा तो वो एक लिविंग थिंग की तरह दिखने लगेगा, तो एक तरह से छुपा हुआ था। तो कभी-कभी ऐसा भी हो जाता है कि कैरेक्टरिस्टिक्स उसके अंदर होती है लेकिन दिखाई नहीं पड़ रही होती, तो उस केस में भी हम उसको लिविंग कहेंगे, क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि वो एक डेड चीज़ थी और उसके अंदर से लाइफ निकल आई, उसके अंदर से प्लांट ग्रो हुआ, वो एक लिविंग थिंग बना, तो सीड को भी हम लिविंग ही मान के चलेंगे। तो अब सवाल है कि लाइफ है क्या? अब अपने हाथ को बहुत गहराई तक जो सैक ऑफ वीट है, गेहूं का जो थैला है या बोरी वगैरह है, उसके अंदर हाथ डालो, क्या आपको अंदर गर्म महसूस होगा? क्या हीट प्रोड्यूस हो रही है inside the sack of wheat? तो जब आप ऐसा करोगे, मान लो गेहूं की बोरी है उसके अंदर हाथ अंदर तक डालोगे तो आपको गर्म महसूस होगा। वो गर्मी किसकी होती है मालूम आपको? जो सीड है वो रेस्पायर कर रही है और उस रेस्पिरेशन की वजह से उसके अंदर से हीट निकल रही है। तो वैसे तो आपको सांस लेते हुए नहीं दिख रही, लेकिन रेस्पिरेशन हो रहा है वहां पर। तो हमें ये देखने को मिला कि जो रेस्पिरेशन है वो एक ऐसा प्रोसेस है जो कि हो रहा है सीड के अंदर उस टाइम भी जिस टाइम जो और भी लाइफ प्रोसेस है वो एक्टिव नहीं है, यानी वो कैरेक्टरिस्टिक्स है उसके अंदर लेकिन वो एक्टिव नहीं है। जब उसको हमने ज़मीन में डाला, मिट्टी में डाला, तो वो एक्टिवेट हो गई। तो ये चीज़ आपसे पूछी जा सकती है कि सीड के अंदर वो कौन सी लिविंग वाली कैरेक्टरिस्टिक्स है जो कि शो होती है प्लांट किए जाने से पहले, यानी नॉर्मल शॉप पे पड़ी रहे तो भी कौन से कैरेक्टरिस्टिक्स देखने को मिलेगी। तो वो कौन सी है? रेस्पिरेशन, यानी खाने पीने की जरूरत नहीं है, ग्रो नहीं होगी लेकिन रेस्पिरेशन होगा उसके अंदर। अभी हमारे लिए बहुत आसान नहीं होगा इस सवाल का जवाब देना, व्हाट देन इज लाइफ, यानी अब लाइफ है क्या, ये सवाल का जवाब देना इतना आसान नहीं है। लेकिन जब हम देखते हैं all the diversity in living being around us, यानी हमारे आसपास कितनी अलग अलग वेराइटी के लिविंग थिंग्स हैं, तो इससे हम ये कंक्लूड करते हैं, इस नतीजे पर पहुंचते हैं कि लाइफ इज ब्यूटीफुल। यानी लाइफ है क्या, इसका जवाब देना तो आसान नहीं है, लेकिन इतना जानते हैं कि लाइफ ब्यूटीफुल है, खूबसूरत है। तो ये चैप्टर हमारा अभी कंप्लीट नहीं हुआ है क्योंकि अभी टेबल हमारा बचा है, तो जो टेबल हमने इनकम्प्लीट छोड़ा था उसको चलिए कंप्लीट कर लेते हैं। तो इतना हमने ऑलरेडी फिल कर लिया था, बाकी भी चलिए हम फिल कर लेते हैं।
तो फॉरेस्ट की बात कर लें तो वैसे तो बहुत सारी बर्ड्स होती हैं, लेकिन यहाँ पर मैंने उन्हीं प्लांट या एनिमल या ऑब्जेक्ट का नाम लिखा है जो खास तौर से फॉरेस्ट में पाए जाते हैं। जैसे फॉरेस्ट में एक बर्ड पाई जाती है, इसका नाम होता है वुड थ्रस्ट बर्ड। जंगल क्रो पाया जाता है, वैसे क्रो तो आमतौर पे हर जगह पाया जाता है, लेकिन जंगल क्रो ये खास तौर से फॉरेस्ट में पाया जाता है। इसी तरह एनाकोंडा हो गया, एंट्स हो गई, रॉक्स, सॉइल, वाटर, एयर, सूखी पत्ती हो गई, डेड एनिमल हो गए, बोन्स यानी हड्डियाँ, मशरूम्स, मॉस और मेडिसिनल प्लांट्स, ये सारे किसमें पाए जाते हैं? फॉरेस्ट में। माउंटेन्स की बात कर ले तो यहाँ आपको ओक्स, पाइंस, देवदास, ये ट्रीज देखने को मिलेंगे। एनिमल में देखो माउंटेन गोट्स हो गई, याक हो गई, स्नो लेपर्ड हो गया। बर्ड्स में बात कर ले तो हिमालयन मोनल आपको देखने को मिलेगी। इंसेक्ट में आपका स्टोन फ्लाइज हो गया, वाटर, एयर, सॉइल, स्नो आपको देखने को मिलेगी, रॉक्स और मिनरल्स। डेजर्ट की बात कर लें, कैक्टस आपको देखने को मिलेगा, कैमल्स हो गया। एक फ्लावर होता है जिसे हम डेजर्ट मैरीगोल्ड कहते हैं, खास तौर से डेजर्ट एरिया में देखने को मिलता है। साइड विंडर स्नेक पाया जाता है, ये खास तौर से डेजर्ट में पाया जाता है। वैसे स्नेक तो हर जगह पाए जाते हैं, लेकिन ये वाला खास तौर से डेजर्ट में आपको देखने को मिलेगा। इसी तरह डेजर्ट लोकस्ट हो गया जो टिड्डा होता है, कंगारू रैट हो गया। डेजर्ट में जो रैट पाए जाते हैं उनका पैर देखोगे ना तो वो कंगारू जैसे होते हैं, तो वहीं से इनका नाम पड़ गया कंगारू रैट हो गया। सैंड स्टोन हो गया, पत्थर टाइप का होता है, सैंड हो गया, ग्रेवल हो गया यानी कंकड़। सी की बात कर लें तो क्रैब्स हो गया, फिशेस हो गया, रेड एल्गी हो गया, सी ग्रास आपको देखने को मिलती है। विप ये भी एक प्लांट है जो कि सी में पाया जाता है। फिशेस दो बार हो गया क्या, तो इसको हटा लेते हैं यहाँ से। डॉल्फिन्स हो गया, वेल्स हो गया, स्क्विड्स हो गया, ऑक्टोपस हो गया। शिप रिक्स, रिक्स क्या होता है, जो मलबा होता है ना, जैसे टाइटैनिक का मलबा, इसी तरह बहुत सारे जहाज डूबते ही रहते हैं। जब से इंसान दुनिया में है तब से कितने जहाज डूब चुके होंगे, तो उनका मलबा भी आपको देखने को मिलेगा। ये किसमें आएगा, ऑब्जेक्ट में आएगा। जैसे हमसे कहा था ना कि एनिमल, प्लांट और ऑब्जेक्ट जो अलग अलग सराउंडिंग में पाए जाते हैं उसको लिखो, तो ये शिप रिक जो हो गया ऑब्जेक्ट में आएगा। इसी तरह सी शेल्स हो गया, जो सीप आपका होता है, देखा होगा आपने, ये भी ऑब्जेक्ट में आएगा। इसी तरह पर्ल यानी जो मोती हो गया, ये भी ऑब्जेक्ट में आएगा। अब लास्ट वाले कॉलम में एनी अदर यानी कोई और सराउंडिंग लिख लो, कोई और हैबिटेट लिख लो। तो चलो हम ग्रासलैंड लिख लेते हैं। तो ग्रासलैंड के अंदर आपको ग्रासेस देखने को मिलेंगी, lion, deer, kangaroo, ostrich, falcon, ये एक चिड़िया होती है, हर्ब्स हो गया, बोन्स हो गया, एयर, सॉइल, टाइगर, एलिफेंट, ये सब ग्रासलैंड में देखने को मिलेगा। तो ये बहुत अच्छे से हमने इस टेबल को कंप्लीट कर लिया है। तो अगर लिविंग और नॉन लिविंग में थोड़ा कंफ्यूजन रह गया हो तो एक बार मैं आपको फिर से बता देता हूँ कि जो भी कैरेक्टरिस्टिक्स हमने पढ़ी थी लिविंग के अंदर, वो या तो सारी होंगी नहीं तो मैक्सिमम होंगी। ज़्यादा से ज़्यादा कैरेक्टरिस्टिक्स आपको लिविंग थिंग के अंदर देखने को मिलेगी। वहीं अगर नॉन लिविंग थिंग की बात कर लें तो जो भी कैरेक्टरिस्टिक्स हमने पढ़ी थी उसका मिनिमम या हम कह सकते हैं एक दो कैरेक्टरिस्टिक्स आपको देखने को मिलेगी, सारी ही नहीं देखने को मिलेगी या ज़्यादातर नहीं देखने को मिलेगी नॉन लिविंग थिंग में। और एक स्पेशल केस जहां पर क्या होता है, जो भी कैरेक्टरिस्टिक्स हमने पढ़ी थी उसमें से बहुत कम ही हमको देखने को मिलती है। मान लो एक आध दो ठो देखने को मिली, लेकिन फिर भी वो लिविंग होता है। उस केस में वो जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो एक्टिव नहीं है, है उसके अंदर लेकिन वो एक्टिव नहीं है। जैसा कि हमने सीड के केस में देखा कि उसके अंदर कैरेक्टरिस्टिक्स सारी छुपी हुई है, सिर्फ एक आध ठो दिखती है, जैसे रेस्पिरेशन वाला है वो आपको देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा कैरेक्टरिस्टिक्स होती है लेकिन वो एक्टिव नहीं होती। तो ऐसे केस में भी हम उसे लिविंग में रखते हैं, क्योंकि कैरेक्टरिस्टिक्स है तो भले ही हमको नहीं दिख रही है, अभी वो एक्टिव नहीं है, लेकिन आगे चलकर एक्टिव हो जाएगी।
तो ये चैप्टर आकर यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है। मेरे WhatsApp Channel को भी आप फॉलो कर लो, उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अगर आपको class 6 की और वीडियोस देखनी है तो इस तरह से आपकी वीडियो चल रही होगी। पहले आप वीडियो को लाइक कर लो, इधर लाइक का बटन होगा, और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो यहाँ देख सकते हो नीचे मोर लिखा होगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है। फिर आप यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करोगे तो आप देख सकते हो सारी प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी। Class 6 science, class 6 maths, maths की चैप्टर वाइज भी प्लेलिस्ट है जो कि नीचे आपको मिल जाएगी। तो जो भी वीडियो आपको देखनी है उसके सामने जो लिंक दिया हुआ उस पर आप क्लिक करोगे तो वहाँ से वो ओपन कर लोगे। जैसे class 6 साइंस देखनी है ना, तो यहाँ पर आप क्लिक करोगे तो class 6 साइंस की वीडियो आपको सारी यहाँ पर मिल जाएगी। Okay, thank you.